नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आप सभी के बहुत सारे कमेंट और बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं कि सर आप कब से ऑनलाइन क्लासेज स्टार्ट करने वाले हैं, क्योंकि बहुत काफ़ी दिनों से वीडियोज कोई नहीं आई थी। रीज़न यही था कि मैं सारे क्वेश्चन फिल्टर कर रहा था और आप सभी के सिलेबस और टॉपिक को क्लियर कर रहा था कि क्या कुछ होने वाला है इस बार एग्जाम में, क्या कुछ होंगे। तो मैं आपको स्टार्टिंग से शुरू करता हूँ। तो दोस्तों इस चैनल के माध्यम से B A, B S C, B com, U G, P G के जो भी छात्र हैं, वो चाहे first year, second year, third year किसी भी ईयर के हों या इंडिया के किसी भी यूनिवर्सिटी के हों, इस चैनल के माध्यम से उन सभी की जो एग्जाम की प्रिपरेशन है वो कराई जाएगी। इसमें डेली ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी और उसमें बीच बीच में टेस्ट भी होंगे, जो कि आप सभी के एग्जाम की पूरी तैयारी यहाँ पर कराई जाएगी। जो छात्र कॉलेज या अपने यूनिवर्सिटी नहीं जा सकते, वो घर से तैयारी करना चाह रहे हैं, तो उनके लिए ये चैनल बहुत ही बेटर है। आप सभी को मालूम है कि इस समय जो विगत दिनों में पैंडेमिक चल रहा था, इसकी वजह से जो क्लासेस थी वो रेगुलर क्लासेस स्टूडेंट की बंद कर दी गई हैं। तो ज़्यादातर क्लासेस जो ऑनलाइन ही हो रही हैं। तो हम आपको जो एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो हम आपको इस चैनल के माध्यम से बताएंगे, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल होने वाले हैं। आप सभी को मालूम है कि पैंडेमिक की वजह से बहुत सारे चेंजेस आए हैं, जैसा कि छात्र रेगुलर नहीं जा पाएंगे और एग्ज़ाम भी ए, डिस्टेंस बना के उन्हें देना होगा, और साथ साथ में सिलेबस भी चेंज हुए हैं, टॉपिक भी चेंज हुए हैं, बहुत सारी अपडेट हुई हैं इस बार। तो 2019-20 तो बीत चुका है, इसके एग्ज़ाम हो चुके हैं, रिजल्ट भी फाइनली सभी छात्रों के आ गए हैं लगभग। अब बारी है 2020 और 21 की तैयारी की और उसके एग्ज़ाम की। तो आज की इस वीडियो से हम स्टार्टिंग करते हैं। आप अगर किसी भी छात्र, किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हैं तो आप वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। इस वीडियो में बहुत सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। साथ में मैं एक छोटी सी सीरीज भी, यानी कि कुछ क्वेश्चन की जो सीरीज है वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, किस प्रकार क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जाएंगे और एग्जाम कैसे होंगे। संपूर्ण जानकारी बस आप लोग को आगे मिलने वाली है, तो वीडियो में पूरी तरह बने रहिएगा, ठीक है। अगर आपका कोई क्वेश्चन होगा, कोई सुझाव होगा तो वो हम आपको ज़रूर बताएंगे। आप कोई क्वेश्चन का रिप्लाई आपको ज़रूर मिलेगा, सभी क्वेश्चन का रिप्लाई। तो इसलिए बहुत सारे आप सभी के अलग-अलग क्वेश्चन हैं, तो सभी क्वेश्चन का आंसर तो मैं अभी तुरंत नहीं दे पाऊंगा, क्योंकि आप सभी को बहुत सारे क्वेश्चन हैं, किस प्रकार के क्वेश्चन हैं ये जवाब मैं तभी दे पाऊंगा जब आप अपने अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछेंगे, तो उसका रिप्लाई हम ज़रूर देंगे कमेंट में, ठीक है। तो कमेंट आप ज़रूर जिससे ज़रूर करिएगा। तो आज की सीरीज़ को हम बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। आज की जो सीरीज़ है वो बीए के छात्रों के लिए हो, चाहे फर्स्ट ईयर के हो, चाहे सेकेंड ईयर के हो, थर्ड ईयर के हो। तो वीडियो को पूरा तरह देखते रहिएगा। अगर आप B A, B S C, B com या अदर क्लास के छात्र हैं तब भी वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, क्योंकि वीडियो के लास्ट में मैं और भी बहुत सारी जानकारी देने वाला हूँ। ओके, तो ज़्यादातर इस बार क्वेश्चन जो आएंगे मैं क्लियर कर देता हूँ वो, क्योंकि पैंडमिक की वजह से जो एग्ज़ाम होंगे वो आप सभी के रिटर्न नहीं होंगे। अगर रिटर्न में होंगे तो उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा। तो इस बार चांसेस ज़्यादा हैं, यानी कि 90% चांसेस हैं कि मल्टीपल चॉइस यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे जिसमें चार ऑप्शन होंगे और एक सिलेक्ट करके राइट जो होगा उसको आप लोगों को ओएमआर सीट पे फिल करने होगा, यानी कि चांसेस ज़्यादा है कि ओएमआर सीट पे एग्जाम होंगे। फिलहाल फाइनली गवर्नमेंट के तरफ से भी इस तरह के कोई डिक्लेरेशन या कोई सूचना नहीं आई। मैं अपने अकॉर्डिंग और मैं जो पर्सनली मैं आ, जो मुझे लग रहा है और जो मुझे एक्सपीरियंस है उसके अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। फिलहाल जो भी अपडेट आएगी हम आप तक पहुँचाते रहेंगे, हम आपकी पूरी सपोर्ट करेंगे, आपके एग्जाम्स लेकर हर चीज़ में करेंगे, ठीक है। बस आप लोग सपोर्ट बनाए रहिएगा बस। तो बिना देरी किए आज की सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं। आज की जो सीरीज़ है वो बीए के छात्रों के लिए है। हिंदी का क्वेश्चन, हिंदी के क्वेश्चन इसमें आप लोगों को मिलने वाले हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आंसर कैसे देना होगा, ये आपको आगे हम आपको बताएंगे अभी, ठीक है। तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखते रहिएगा। बिना देरी के क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। आप पढ़िए क्वेश्चन क्या लिखा लिखा है कि सूरदास जी किस महाकवि के वंशज माने जाते हैं। तो ऑप्शन आपको इसी तरह मिल जाएंगे चार, जिसमें से राइट होगा वो हमारे सीट पे आप लोगों को गोला करना होगा। फिलहाल मैं इसके लिए एक टेस्ट सीरीज स्टार्ट करूंगा, तो उसमें बताऊंगा किस प्रकार के क्वेश्चन और किस प्रकार की क्वेश्चन आप लोगों को मिलेंगे एग्जाम में। वो प्रॉपर तरीके से मैं आप लोगों को बताऊंगा, जैसे आप मैं बताऊंगा उसी तरह एग्जाम में सारी चीज़ें होंगी आप सभी की, ठीक है। लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना होगा, ठीक है। मैं तैयारी में आप सभी की जुटा हुआ हूँ। पहला क्वेश्चन आप लोगों ने पढ़ लिया है, ऑप्शन इसमें चार हैं, जो राइट है उसे पढ़ टिक करना है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, अगर आपको मालूम है तो बेशक कमेंट करके बता सकते हैं, मैं तो बताऊंगा ही फिलहाल अभी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा डी नंबर, चंद्रवरदाई। रहीम दास जी किस महाकवि के वंशज माने जाते हैं, तो वो चंद्रवरदाई की। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं कि भक्ति काल की समय सीमा का निर्धारण कीजिए। मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में जो क्वेश्चन इंक्लूड हैं वो भक्ति काल से संबंधित हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे टॉपिक हैं, अलग अलग हैं, भक्ति काल है, रीत काल है और अलग अलग कवि से रिलेटेड उनके क्वेश्चन हैं। लेकिन ये जो सीरीज है, यानी कि ये जो क्वेश्चन है ये भक्ति काल से संबंधित है, तो ध्यान दीजिएगा। पहला है कि संवत चौदह सौ चौदह सौ से अस्सी, और अगला ऑप्शन है कि संवत तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ, अगला ऑप्शन है कि तेरह सौ पचास से सोलह सौ, और अगला ऑप्शन है कि चौदह सौ बयालीस से पंद्रह सौ पचास। तो इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा मैं आपको बताऊंगा वो तो, लेकिन इसमें बहुत सारे कवि और लेखक के अकॉर्डिंग उनके अलग-अलग मतभेद हैं। कोई भक्तिकाल की समय सीमा तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ मानता है, वहीं पर कोई है जो तेरह सौ पचास से तेरह सौ सत्रह भी मानता है, सत्रह सौ मानता है, या सोलह सौ पचास मानता है। तो सभी लेखक के और कवि के अलग-अलग मतभेद हैं, लेकिन जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो मेरे अकॉर्डिंग और मैंने जहाँ तक पर्सनली यानी रिसर्च किया वहाँ पर इसका राइट आंसर जो मिला है वो मिला है संवत सत्रह सौ सॉरी तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ, बी नंबर। ओके, अगर आपको कुछ इसमें डाउट है तो बेशक कमेंट में आप लोग अपनी समय सीमा के बारे में यानी कि इस निर्धारण के बारे में मालूम है तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि निम्न भंवर, निम्न में से भंवर गीत के रचयिता कौन है? नंबर एक है गुलाब राय और बी नंबर है रहीम दास और सी नंबर है नंददास। थोड़ा दोस्तों मैं फास्ट रहूँगा क्योंकि अभी तो मैं आप लोगों को इसलिए वीडियो बना रहा हूँ, बनाने का मेरा मकसद ये है कि आप लोगों को आइडिया लग जाए कि हाँ वाकई में सर किस प्रकार के क्वेश्चन अपने वीडियो में या वीडियो में किस प्रकार के क्वेश्चन बताएंगे और कैसे क्वेश्चन आते हैं, इसलिए मैं आप लोगों को थोड़ा एग्जाम्पल एक्सरसाइज करा रहा हूँ, ऐसा समझ लीजिए। ओके, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर नंददास, भंवर गीत के रचयिता नंददास जी हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन आप लोगों को मिल जाएगा। लिखा है कि है, किस कृष्ण भक्त ने बारह ग्रंथों की रचना की है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा पूछा भी जा चुका है, तो आप लोग इस पर फोकस जरूर करते रहिएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा आपको चार मिलेंगे, राइट आंसर फिर आज का हो जाएगा डी नंबर नंददास जी ने बयालीस ग्रंथों की रचना की है कृष्ण भक्त ने, ठीक है। ओके, कृष्ण भक्त शाखा के जो कवि हैं वो कृष्ण नंददास जी जिन्होंने बारह ग्रंथों की रचना की है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, तो वो है निम्न में मीराबाई की भक्ति किस प्रकार की है? तो मीराबाई की भक्ति आप सभी को ऑप्शन मिल जाएंगे। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में। प्रेम भाव, मधुर भाव, दास्य भाव, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा माधुर्य भाव, बी नंबर। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि नंददास की सर्वश्रेष्ठ कृति कौन सी है? तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रास पंचाध्यायी, ठीक है। जल्दी मैं थोड़ा फास्ट करूंगा क्योंकि और भी बहुत सारी आपको जानकारी देनी है। अगला क्वेश्चन है कि भ्रमर गीत में कौन सा रस है? नंबर एक है वियोग श्रृंगार, बी नंबर शांत रस, सी नंबर वात्सल्य और डी नंबर संयोग श्रृंगार। राइट आंसर हो जाएगा भ्रमर गीत में जो रस है वो है वियोग, इसलिए राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि कवित्त रत्नाकर किसकी रचना है? Nabhadas, Dev, Senapati, Bhushan. Right answer Senapati, ठीक है। अभी तो मैं क्वेश्चन का राइट आंसर बता दूंगा, जब टेस्ट स्टार्ट करूंगा तो क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को ही बताना होगा, ये ध्यान रखिएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है कि वाल्मीकि रामायण का हिंदी अनुवाद किसकी कृति है? नंबर एक Rahimdas, B number Kabirdas, C number Krishnadas और डी नंबर है नाभादास। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर विष्णुदास। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से आलवार भक्तों की संख्या कितनी है? नंबर एक आठ, बारह, सात, पंद्रह। राइट आंसर आप सभी को बताइए अगर मालूम है तो। बी नंबर हो जाएगा बारह। ओके, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सा शब्द संत काव्य से संबंधित नहीं है? क्वेश्चन समझिएगा फिर आंसर दीजिएगा। मैं आप लोगों को आगे यही बताऊंगा कि क्वेश्चन का मतलब समझ लीजिएगा फिर आंसर दीजिएगा। ऑप्शन है कि मारिफत, अगला ऑप्शन है कि नाद, और अगला ऑप्शन है समाधि, और अगला ऑप्शन है कि उपरोक्त में से कोई नहीं या इनमें से कोई नहीं। ओके, राइट आंसर हो जाएगा पहला, मारिफत। ओके, अगला क्वेश्चन है कि संत काव्य में किस रस की प्रधानता है? नंबर एक वीभत्स, और अगला ऑप्शन है कि शांत, और सी नंबर वीर, और डी नंबर श्रृंगार। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा आप लोग को मालूम है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर शांत रस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन ये है कि निम्न में से कौन संत नहीं है? दादू दयाल, कबीर, मीराबाई, सुंदरदास। आप सभी को मालूम हो गया होगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा मीराबाई। मीराबाई इनमें से संत नहीं है। ओके, अगला क्वेश्चन है, है कृत्तिवास रामायण किस भाषा में है? नंबर एक बंगला, बी नंबर है हिंदी, और सी नंबर है तमिल, और डी नंबर है मराठी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जो कवित्वास रामायण है वो है बंगला में, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा ए नंबर। ओके, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपको मिल जाएगा जो है कि नल दमयंती आख्यान किस ग्रंथ में है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन हो जाएगा रामायण, कृष्णलीला, महाभारत, और अगला ऑप्शन है वेद। तो नल दमयंती आख्यान जो है वो महाभारत में है, इसलिए क्वेश्चन राइट आंसर सी हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछे गए एग्जाम में, इसलिए मैं आप लोगों को एक्सरसाइज करा रहा हूँ। ठीक है, तो ये इतने क्वेश्चन बताएं, इसी प्रकार के आगे क्वेश्चन आप लोग को एग्जाम में पूछे जाएंगे और इसी प्रकार क्वेश्चन की तैयारी मैं आप लोगों को आगे कराने वाला हूँ। बस ये मैं आप लोगों के एग्जाम्पल के थ्रू समझा रहा था कि ऐसे ऐसे ये होगा और सबको जानकारी प्रोवाइड करनी थी कि हम लोग बैक हो चुके हैं। मॉर्निंग और इवनिंग में इसकी ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी। देखो आप लोग जैसा कमेंट करेंगे उसी के अकॉर्डिंग हम उसी सब्जेक्ट की क्लासेस चलाएंगे और आप लोगों को अच्छे से अच्छे क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल हो। ठीक है, और मैं आपको ये भी बता दूं कि ये मत समझिएगा कि सर हमारे इस सिलेबस की तैयारी नहीं करा रहे हैं, ऐसा वैसा नहीं, कुछ ऐसी कुछ कोई आप अपने अंदर मिसअंडरस्टैंडिंग रखिएगा। हम सभी की, हमारे लिए सभी छात्र इक्वल हैं, हम सभी की हेल्प करेंगे जहाँ तक हो सकेगा मेरा। और किस प्रकार के क्वेश्चन और कैसे पूछे जाते हैं, कैसे हल करना है, कितना टाइम मिलता है, और इस क्योंकि नया सिलेबस आया है तो इसमें कितना टाइम मिलेगा, कैसे क्वेश्चन आएंगे और किस प्रकार पूछे जाएँ, कैसे आंसर देना होगा, बहुत सारे डाउट हैं आप सभी के, सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। और मैं आपको ये भी क्लियर कर दूं, जिन स्टूडेंट ने अभी अपना एडमिशन नहीं कराया वो कॉलेज या यूनिवर्सिटी में जाके स्टार्ट अपना एडमिशन करा ले और हम तैयारी आपको सुबह शाम कराते रहेंगे। ठीक है, अगर छात्र आप कॉलेज नहीं जाते तो आप घर बैठे अपनी तैयारी करते रहिएगा। ठीक है, फिलहाल पिछले साल मैंने बहुत सारे छात्रों के लिए बहुत सारी वीडियोज ओपन करके रख दी है जहाँ पर आपको ओपन करना होगा और उसमें बहुत सारी अगर जाएंगे तो वहाँ पर रिसर्च करने के बाद आपको बहुत सारे क्वेश्चन और बहुत सारी सीरीजें मिलेंगी जिसमें से आप अपनी तैयारी आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आप सर्च करेंगे BA Model Paper या B.Sc Model Paper, B.Com Model Paper, तो बहुत सारे आपको क्वेश्चन की सीरीजें मिल जाएंगी। और आगे नए सिलेबस के आधार पर कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे मैं आपको बताऊंगा। बस आज की इस वीडियो में बस इतना ही, हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।